हिमाचल प्रदेश में सुखविंदर सिंह सरकार द्वारा सरकारी कार्यालयों में इलेक्ट्रॉनिक वाहनों की खरीद किए जाने के फैसले के बाद जिला Kangra में इस दिशा में कार्य शुरू कर दिया गया है। शुरुआती दौर में जिन तीन जिलों के लिए सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक वाहन खरीदे जाने हैं, उसमें Kangra जिला भी शामिल है। पहले चरण में सरकार की ओर से Kangra जिला की सरकारी गाड़ियों को इलेक्ट्रिक वाहनों से बदला जाएगा। इलेक्ट्रिक गाड़ियों के लिए पर्याप्त चार्जिंग स्टेशन भी इन जिलों में स्थापित किए जा रहे हैं।
देखिए, सरकार हिमाचल प्रदेश द्वारा हमें ये डायरेक्शंस दी गई हैं कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल के चार्जिंग स्टेशंस हेतु जगह भी चयनित की जाए और विभिन्न कार्यालयों में सरकारी गाड़ियों को जिस तरह से चार्जिंग स्टेशंस लगाने हैं उसके बारे में एक खाका तैयार करने को बोला गया है। चार्जिंग स्टेशंस हर कार्यालय में लगेंगे। धर्मशाला के 58 ऑफिसेज हैं जहाँ पे चार्जिंग स्टेशंस लगेंगे। हॉस्पिटल हो गया, डीसी ऑफिस हो गया, सेटलमेंट ऑफिस हो गया, डीआईजी ऑफिस हो गया, SP office, food civil supplies, तो ये हमने चयनित किए हैं। देखिए, समय रहते इलेक्ट्रिकल गाड़ियों का प्रयोग बढ़ेगा और पिछले हफ्ते ही आपको ध्यान होगा कि लगभग 18 गाड़ियाँ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स सरकार हिमाचल प्रदेश ने क्रय की हैं। तो आने वाले समय में हमारे पास भी अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आती हैं उनके चार्जिंग स्टेशंस की रिक्वायरमेंट रहेगी और चार्जिंग स्टेशंस भी दो तरह के हम देखेंगे, एक डीसी चार्जिंग स्टेशंस जिसमें फास्ट चार्जिंग रहेगी, एक एसी चार्जिंग स्टेशंस जिसमें आठ से दस घंटे में चार्जिंग रहेगी। पर्यावरण के हिसाब से ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है।
सिटी चैनल के लिए धर्मशाला से Nripjeet Nippy की रिपोर्ट।